Hello Friends, स्वागत है आपका study247 चैनल पे। दोस्तों, हम लोग आज Ratio का आज coin based questions पढ़ेंगे। इसके पहले दो वीडियो आ चुका है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा या प्लेलिस्ट से भी आप खोज सकते हैं, ठीक है। तो ये आज हमारा Ratio का थर्ड वीडियो होगा, ठीक है। तो इससे पहले आप जो दो वीडियो बनाए उसको जाके देख लीजिएगा, तभी ये समझ में आएगा, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे सिक्कों पर आधारित क्वेश्चन, ठीक है। कैसे कैसे क्वेश्चन पूछते हैं देख लीजिए। पहले हम इसका कुछ बेसिक देख लेते हैं कि कॉइन का बेसिक कुछ क्वेश्चन क्या होता है। मान लीजिए कि एक रुपये का बीस कॉइन, ठीक है, तो कितने रुपये हुए? बीस रुपये होंगे। अब पचास पैसे का बीस कॉइन, तो कितने रुपये होंगे? दस रुपये होंगे, ठीक है, पचास पैसे का। अब मान लीजिए दस पैसे का बीस कॉइन है, तो कितने रुपए होंगे? मात्र दो रुपये होंगे। तो ये बेसिक हमें पहले पता होना चाहिए कॉइन के क्वेश्चन पढ़ने के लिए, ठीक है। इसका आगे यूज मिलेगा आपको। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि एक थैले में बीस रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये के नोट हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक थैला है, उसमें बीस रुपये के, दस रुपये के, पाँच रुपये के नोट हैं। किस Ratio में है? तीन Ratio चार Ratio पाँच के Ratio में है, ठीक है। यदि थैले में कुल धन एक हज़ार रुपया है तो पाँच रुपये के नोटों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे जैसे क्वेश्चन बोल रहा है वैसे वैसे हम लिखते चलेंगे। बोला कि थैले में बीस रुपये के, यहाँ लिख लीजिए बीस रुपये, दस रुपये के नोट है तो यहाँ लिख लीजिए दस रुपये, और पाँच रुपये के नोट है तो यहाँ लिख लीजिए पाँच रुपये के नोट, ठीक है। किस अनुपात में है? तीन अनुपात चार अनुपात पाँच के अनुपात में, ठीक है। यानी बीस रुपये के नोट है, तीन अनुपात में है। तीन अनुपात में कितना है नहीं पता है। अनुपात का मतलब होता है three x, four x, five x, ठीक है। और टोटल धन है एक हज़ार, तो टोटल कॉइन की संख्या हम देख लेते हैं, ठीक है, कि बीस रुपये वाले तीन है तो टोटल कितना हो जाएगा? साठ एक्स, थ्री Ratio में है तो हमको नहीं पता, तो इसके जगह पे एक्स लिख लेते हैं, तो बीस तीस साठ एक्स कॉइन है। दस रुपये के चार कॉइन है तो यानी कि चालीस एक्स प्लस पाँच रुपये के पाँच कॉइन है तो पच्चीस एक्स। टोटल कितना है? एक हज़ार रुपये है, तो यहाँ लिख लीजिए एक हज़ार रुपये। ठीक है, जैसे जैसे क्वेश्चन बोलेगा वैसे वैसे हमें आगे बढ़ते चलना है। बीस रुपये, दस रुपये के और पाँच रुपये के कॉइन है, तीन Ratio में है, चार Ratio में है और पाँच Ratio में। ठीक है, तो जिस तरीके से बोला है बीस रुपये कॉइन है तीन Ratio में, तीन Ratio का मतलब तीन नहीं थ्री एक्स, एक्स हमें पता नहीं है, तो बीस तीन साठ टोटल कॉइन हमें अभी साठ एक्स पता चल गया है। दस रुपये के चार एक्स तो यानी कि चालीस एक्स हमें कॉइन पता चल गया है। पाँच रुपये के फाइव एक्स तो यानी पच्चीस एक्स कॉइन पता चल गया। टोटल रुपया है एक हज़ार। ठीक है, तो चालीस साठ चालीस सौ और पच्चीस एक सौ पच्चीस एक्स बराबर क्या हो गया एक हज़ार रुपया। यहाँ तक दिक्कत। अब एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, इससे ये कट जाएगा आठ मरतबे में, एक सौ पच्चीस अट्ठे एक हज़ार होता है। ठीक है, तो एक्स का वैल्यू आ गया हमारा आठ। ठीक है, अब हमें पूछ रहा है पाँच रुपये के नोटों की संख्या क्या, तो पाँच रुपये के नोटों की संख्या कितना है पाँच, तो पाँच रुपये के नोटों की संख्या कितना हो जाएगा फाइव एक्स, तो फाइव इंटू एट कितना होगा फोर्टी। पाँच रुपये के नोटों की संख्या कितना है चालीस, हमारा आंसर आ गया चालीस। चालीस ऑप्शन में देख लीजिए। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? जिस तरीके से हमें क्वेश्चन बोलेगा वैसे आगे बढ़ते जाना है। बीस रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये के नोट, तो बीस रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये के नोट, तीन चार पाँच के Ratio में, तीन चार पाँच के Ratio में। ठीक है, ये टाइप वन क्वेश्चन है, इसमें कॉइन से रिलेटेड तीन टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो सारे मैं बताऊंगा। तो अभी ये फर्स्ट टाइप है। ठीक है, ये है टाइप वन, इसको एक बार नोट कीजिए। चलिए दोस्तों अब इस तरह का क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, एक थैली में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों का अनुपात है दो Ratio तीन Ratio चार में है तथा इनका मूल्य एक सौ अस्सी रुपया है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। ठीक है, क्वेश्चन को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। बोल रहा है कि एक थैली में एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, दो Ratio तीन Ratio चार के अनुपात में है, तो इनका मूल्य एक सौ अस्सी रुपया है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। ठीक है, तो पहले लिख लीजिए कितने कितने के सिक्के हैं। एक रुपये के हैं, पचास पैसे के हैं और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। ठीक है, किस Ratio में है? दो Ratio तीन Ratio चार के अनुपात में है। ठीक है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितना होगा? ठीक है, इसको हम दो मेथड से चाहे तो बना सकते हैं। एक तो हमारा बेसिक मेथड, ठीक है, इस सब के जगह पर एक्स, एक्स मान लीजिए, ठीक है, सब के जगह पर हम एक्स मान लेंगे, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा, टू एक्स प्लस ये पचास पैसा है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, वन बाई टू रुपीज़ लिख सकते हैं इसको हम। अगर हम इसको रुपया में बदलें तो वन बाई टू रुपीज़ लिख सकते हैं हम इसको। तो वन बाई टू को थ्री से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, three x by two plus ये वन बाई टू रुपीज़, पच्चीस पैसा है तो इसको वन बाई फोर रुपीज़ लिख सकते हैं हम। ठीक है, तो वन बाई फोर को फोर से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर एक्स बाई फोर। ठीक है, टोटल हमारा कितना अमाउंट दिया हुआ है, एक सौ अस्सी रुपये। यहाँ तक कोई दिक्कत? एक रुपये वाला दो है, देखिए एक रुपये वाला दो है तो टू एक्स, पचास पैसे वाला तीन है, ठीक है, तो पचास पैसे वाला तीन है तो पचास पैसे को वन बाई टू रुपीज़ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। तो इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स बाई टू, पच्चीस पैसे वाला चार है तो पच्चीस एक्स को वन बटे फोर रुपीज़ लिख सकते हैं अगर रुपया में कन्वर्ट करेंगे तो। <clears throat> तो इसका होगा फोर एक्स बाई फोर, एक सौ अस्सी रुपीज़। अब एलसीएम ले लीजिए, इसका एलसीएम लीजिएगा तो आएगा चार, चार दूनी आठ एक्स प्लस दो दूनी चार, छः एक्स प्लस फोर एक्स बराबर एक सौ अस्सी। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब देखिए छः चार दस आठ अठारह एक्स बट्टे फोर बराबर एक सौ अस्सी। ठीक है, अठारह एक्स बराबर एक सौ अस्सी गुने चार, एक्स बराबर इतना बटे अठारह कर लीजिए। ठीक है, ये इससे दस मरतबे कट गया, एक्स बराबर एक्स का वैल्यू कितना आ गया, एक्स का मान चालीस आ गया। ठीक है, तो पूछ रहा है पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितना है, फोर, ना ना थ्री Ratio में है, तो हमारा पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितना हो जाएगा, थ्री एक्स है तो चालीस गुना थ्री बराबर एक सौ बीस, ठीक है। पचास पैसे के सिक्कों की संख्या हमारा कितना आ गया, एक सौ बीस। यही पूछ रहा है ना। ये तो एक लॉन्ग मेथड हुआ, इसका शॉर्ट भी बताएंगे अभी, इसको एक बार नोट कर लीजिए। ये हुआ फर्स्ट मेथड कि एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के दे रखा है, दो तीन और चार के Ratio में है, तो टू एक्स पचास पैसे को वन बाई टू रुपीज़ लिख सकते हैं, तो थ्री एक्स अपॉन टू, पच्चीस पैसे को वन बाई फोर रुपीज़ लिख सकते हैं, तो फोर एक्स अपॉन फोर, ठीक है। यहाँ से एलसीएम ले लीजिए तो एट एक्स प्लस, यहाँ पे काट भी सकते हैं चाहे तो एक्स वहाँ पे होगा या नहीं भी काटे तो कोई बात नहीं है, छः एक्स फोर से फोर तो यहाँ फोर एक्स आएगा, एक सौ अस्सी, छः चार दस आठ अठारह एक्स अपॉन फोर बराबर एक सौ अस्सी, अठारह एक्स बराबर एक सौ अस्सी इंटू चार बटे अठारह दाक एक सौ अस्सी, एक्स बराबर चालीस आ गया हमारा, ठीक है। एक्स बराबर चालीस आ गया तो पचास पैसे की संख्या, सिक्कों की संख्या कितना है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितना है, थ्री Ratio में है, तो चालीस इंटू थ्री एक सौ बीस, ठीक है। इसका एक और मेथड बताएंगे, शॉर्ट ट्रिक, इसको आप नोट कीजिए एक बार। हो गया ये सेकंड मेथड बताते हैं। देखिए सेकंड मेथड यहाँ पे, यहाँ पे बताते हैं आपको, यहाँ पे आपको हम सेकंड मेथड बताते हैं, ठीक है। एक रुपीज पचास पैसे पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, ठीक है। Ratio में है दो तीन चार के Ratio में है, ठीक है। अब देखिए कितना आएगा ये, टू एक्स टू आएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास पैसे के तीन Ratio करने के लिए पचास पैसे के कितने सिक्के होने चाहिए, छः होने चाहिए। तीन रुपया है तो पचास पैसे के कितने सिक्के आपको चाहिए, छः। यहाँ लिख लीजिए छः, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, तीन सिक्के आपके पास पचास पचास पैसे के हैं तो कितने हो जाएंगे, डेढ़ रुपया हो जाएगा, ठीक है। और चार सिक्के पच्चीस पच्चीस पैसे के तो कितना हो जाएगा, एक, एक रुपया हो जाएगा। तो टोटल का Ratio कितना दे रखा है, एक सौ अस्सी, ठीक है। अब जोड़ दीजिए, तीन चार फोर पॉइंट फाइव Ratio बराबर एक सौ अस्सी, तो एक Ratio बराबर एक सौ अस्सी बट्टे फोर पॉइंट फाइव इंटू टेन कर लीजिए इसको, ठीक है। अब काट दीजिए, पैंतालीस चार मरतबे कट जाएगा, तो एक Ratio बराबर कितना हो गया चालीस। तो हमें निकालना पचास पैसे का, तो तीन Ratio दिया हुआ था, तीन Ratio बराबर चालीस गुने तीन एक सौ बीस, ठीक है। ये इसका शॉर्ट ट्रिक हुआ, कोई दिक्कत? एक रुपया और पचास पैसा पच्चीस पैसे के तीन सिक्के दिए हुए, दो Ratio तीन Ratio चार के अनुपात में, ठीक है। तो एक रुपये के एक रुपये के दो, दो सिक्के तो दो रुपये, पचास पैसे के तीन सिक्के तो डेढ़ रुपये डायरेक्ट, और पच्चीस पैसे के चार सिक्के तो एक रुपये, सबको जोड़ दीजिए। फोर पॉइंट फाइव Ratio बराबर एक सौ अस्सी दे रखा है, एक Ratio हमारा चालीस आ गया। हमारा पचास पैसे के सिक्के का पूछ रहा है तो पचास पैसे के सिक्के का तीन Ratio है तो तीन Ratio बराबर एक सौ बीस। ऐसे भी आप कर सकते हैं। ये हुआ बेसिक मेथड, ये हुआ ट्रिक, कम समय में आप चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है। एक बार देख लीजिए इसको। चलिए कुछ इस टाइप का क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। किसी थैले में नब्बे रुपये की राशि रखा हुआ है, कोई एक आपके पास थैला है उसमें नब्बे रुपये की राशि रखा हुआ है, पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे के सिक्के के रूप में रखा हुआ है, ठीक है। आपके पास नब्बे रुपये की राशि रखा हुआ है, पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे के फॉर्म में रखा हुआ है, ठीक है। पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे के फॉर्म में रखा हुआ है। Ratio क्या है इसका? Two ratio three ratio five के रुपये रखा हुआ है, यानी पचास पैसे के सिक्के दो हैं, ठीक है। थैले में कुल कितना रखा हुआ है? नब्बे रुपये रखा हुआ है। अब देखिए कैसे करेंगे, एक बार ट्राई कीजिए आप, आधा मैंने बता दिया है। इसको इसको रुपीज़ में बदलेंगे तो कैसे लिखेंगे? वन बाई टू रुपीज़। तो ये हमारा कितना हो गया? Two x by two plus, कैसे हम पहले बनाते थे फर्स्ट मेथड से, इसको लिखेंगे वन बाई फोर तो यहाँ हो जाएगा थ्री एक्स Ratio में है तो इसके आगे x, three x plus four, यहाँ लिखेंगे वन बाई टेन रुपीज़ लिखेंगे ना, एक रुपये में दस पैसा, तो दस पैसा का रुपये हम कैसे बदलेंगे, वन बाई टेन रुपीज़ लिखेंगे, तो ये ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा फाइव एक्स अपॉन टेन बराबर कितना दे रखा है टोटल, नब्बे रुपया। पहला मेथड, ठीक है, ये बेसिक वाले बता रहे हैं, इसका ट्रिक भी है मैं बताऊंगा अभी। अब देख लीजिए ये कट गया, यहाँ पे एक्स आ गया plus three x upon four plus ये कट गया, आ गया एक्स अपॉन टू बराबर नब्बे रुपीज़, ठीक है। अब एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम आएगा चार, यहाँ आ गया four x plus three x plus two x बराबर नब्बे, ठीक है। चार तीन सात दो नौ एक्स, नौ एक्स बराबर नब्बे गुने ये उधर चला जाएगा चार, ये कट गया दस नौ नब्बे, एक्स बराबर कितना होगा दोस्तों, चालीस, ठीक है। और अब हमें किसका निकालना है, पच्चीस पैसे का निकालना है, तो पच्चीस पैसे का Ratio कितना दे रखा है, थ्री, पच्चीस पैसे का Ratio दे रखा है थ्री, थ्री, थ्री एक्स कर लीजिए, तो थ्री इंटू फोर्टी, तो पच्चीस पैसे का जो कॉइन है उसका संख्या कितना हो गया दोस्तों, एक सौ बीस, ठीक है। एक सौ बीस कहाँ है ऑप्शन में, मार लीजिए बी, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? आराम से पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे का जो दिया उसका हम लिख देंगे। Ratio दिया हुआ है दो तीन पाँच, पचास पैसे को हम रुपया में कैसे कन्वर्ट करेंगे, वन बाई टू रुपीज़ लिखेंगे, पचास पैसा को वन बाई टू रुपीज़ लिखेंगे ना, पच्चीस पैसा को वन बाई फोर, दस पैसा को वन बाई टेन, तो ये दोनों को आप आपस में मल्टीप्लाई करने चलेंगे, two x upon two, three x upon four, five x upon ten equal to नब्बे rupees, x plus three x upon four plus x upon two equal to नब्बे रुपीज़। बाकी एलसीएम ले लीजिए, बाकी तो कैलकुलेशन है, ठीक है। सेकंड मेथड भी इसका बताते हैं, अभी इसको एक बार कर लीजिए। चलिए इसका हम सेकंड मेथड देखते हैं, ठीक है।
पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे के तीन Ratio में दिए हुए हैं, दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो अगर पचास पैसे के दो Ratio में दिए हुए तो कितना हुआ, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, एक, एक ही Ratio होगा ना। अगर आपके पास पचास पैसे के दो सिक्के हैं तो आपके पास कितने होंगे, एक Ratio, प्लस पच्चीस पैसे के तीन हो गए, तो कितना हो गया, पचहत्तर पैसा होगा, ठीक है। ठीक है, अब पच्चीस पैसे के तीन सिक्के हैं, ठीक है, तो कितना होगा, सेवेंटी फाइव पैसे। तो उसको हम रुपीज़ में कैसे लिखेंगे, zero point seventy five rupees, ठीक है, प्लस दस पैसे के पाँच सिक्के, तो इसको रुपीज़ में कैसे लिखेंगे, जीरो पॉइंट फाइव रुपीज़, ठीक है। टोटल Ratio दे रखा है कितना, टोटल Ratio दे रखा है नब्बे रुपया। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब टोटल को ऐड कर लीजिए, एक रुपया और पचहत्तर और पचास, दो रुपया पच्चीस पैसा, इतना Ratio बराबर नाइन्टी, ठीक है। तो एक Ratio बराबर ninety upon two two five, point हटा दीजिए तो ऊपर में डबल जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब काट दीजिए, चार पच्चीस बीस, पच पच्चीस पच्चीस, बीस पाँच सौ, चार पच्चीस बीस, नौ पच्चीस पैंतालीस, नौ दहा के नब्बे, तो एक Ratio का मान आ गया चालीस। पूछ क्या रहा है, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितना है, तीन Ratio में है, ठीक है। पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितना है, तीन Ratio में है, तो थ्री इंटू चालीस बराबर एक सौ बीस, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हैं, दो मेथड है आपके पास, एक बार इसको नोट कीजिए। चलिए कुछ इस तरीके का क्वेश्चन हो तो हम देखते हैं कैसे इसको बनाते हैं। एक थैले में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कुल तीन सौ चालीस सिक्के हैं। देखिए अब सिक्के दे दिया, पहले क्या देता था पूरा अमाउंट कि नब्बे रुपया है या तीन सौ चालीस रुपया है, अब दे दिया सिक्कों की संख्या दे दिया है। तो ये क्वेश्चन टाइप टू में है, अलग टाइप का क्वेश्चन है थोड़ा सा। तो एक थैले में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे कुल तीन सौ चालीस सिक्के हैं, इसका अनुपात है पाँच अनुपात चार अनुपात एक के अनुपात में, ठीक है।
तो देख लीजिए, पहले लिख लीजिए एक रुपये, एक रुपये का सिक्का दे रखा है, पचास पैसे का दे रखा है और पच्चीस पैसे का दे रखा है। किस Ratio में दे रखा है? पाँच Ratio चार Ratio वन के अनुपात में। ठीक है, तो पहले हम सिक्कों की संख्या निकाल लेते हैं। एक रुपये के पाँच सिक्के, टोटल सिक्के फाइव एक्स होंगे ना। Ratio दिया है फाइव, तो फाइव के Ratio के मतलब फाइव नहीं होता है, फाइव एक्स होता है, मतलब और कुछ। पचास पैसे के चार सिक्के, चार सिक्के हैं, चार सिक्के हैं पचास पचास पैसे के, तो टोटल कितने हो जाएंगे? एट, आठ सिक्के। चार रुपये पचास पैसे के सिक्के, तो टोटल हो जाएंगे आठ सिक्के, एट एक्स हो जाएंगे ना। अगर आपके पास चार रुपया है पचास पचास पैसे का, तो आठ सिक्का हो जाएगा। तो सिक्कों की ये संख्या है, नीचे वाला हम क्या बना रहे हैं? कॉइन नंबर। ठीक है, ये हम सिक्कों की संख्या हम यहाँ से निकाल रहे हैं। अब है एक रुपया के पच्चीस सिक्के, पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, तो एक रुपया बनाने के लिए पच्चीस पैसे कितने सिक्के चाहिए? चार सिक्के चाहिए। ठीक है ना। और टोटल सिक्का कितना दे रखा है? तीन सौ चालीस। कोई दिक्कत है यहाँ तक? पाँच रुपये, पाँच सिक्के हैं एक रुपये के, तो फाइव एक्स, और चार रुपये के सिक्के हैं पचास पचास पैसे के, तो आठ सिक्के हो जाएंगे, हो जाएंगे ना। और एक रुपये के सिक्के हैं पच्चीस पच्चीस पैसे मिला करके एक रुपये सिक्के पूरे हुए, तो चार सिक्के चाहिए हमें। तो आठ पाँच तेरह और चार सत्रह एक्स, सत्रह एक्स बराबर तीन सौ चालीस। ठीक है, एक्स बराबर कितना हो जाएगा? सत्रह दूनी चौंतीस, बीस। तो क्या निकालना है? सिक्कों का अनुपात, टोटल सिक्का जो है उसका अनुपात निकालना है। Five x eight x four x होगा हमारे सिक्कों का Ratio. ठीक है, तो यहाँ पे लिखिए फाइव एक्स, यहाँ पे लिखिए एट एक्स और यहाँ पे लिखिए फोर एक्स। ठीक है, अब देखिए एक्स बराबर है बीस, तो फोर एक्स बराबर अस्सी, एक्स बराबर दे रखा है एट, तो बी एक्स बराबर ट्वेंटी, तो एट एक्स बराबर एक सौ साठ। ठीक है, अब five x, five into hundred, five into twenty कितना हो जाएगा? हंड्रेड। अब हमारा सिक्कों की संख्या आया, अब हमारा सिक्कों की संख्या आ गया, ठीक है, सौ, एक सौ साठ, अस्सी। ये हमारा क्या दिया होता है, रुपया। इससे हमारा निकलता है कितना पैसा था, ठीक है। हमें चाहिए नंबर ऑफ कॉइन्स, सिक्कों की संख्या ज्ञात करना था। तो हम सिक्कों की संख्या यहाँ हमें पता चला ना, दोनों को जब मल्टीप्लाई कर लिए तब हमें पता चला, ठीक है। तो यहाँ पे आया हंड्रेड, एक सौ साठ और अस्सी। अब ऑप्शन में देख लीजिए, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। कुछ नहीं करना है, बस थैले में जितना रुपया दे रखा है, एक रुपया पचास पैसा पच्चीस पैसा लिख देना है। किस Ratio में है, पाँच Ratio चार Ratio वन, ठीक है। अगर पाँच सिक्के हैं एक एक रुपये के तो पाँच रुपये हो गए, ठीक है। अगर चार रुपये के पचास पचास पैसे के सिक्के हैं तो आठ सिक्के चाहिए कम से कम हमें, ठीक है। अगर एक रुपये एक रुपये हैं या पच्चीस पच्चीस पैसे के सिक्के हैं तो कितने चाहिए, कम से कम चार हमें सिक्के चाहिए पच्चीस पैसे के, तब एक रुपये होगा ना। तो यहाँ four x, number of coins यहाँ से निकल गया हमारा, five x, eight x, four x बराबर तीन सौ चालीस। यहाँ कॉइन की संख्या दिया हुआ था, पिछले क्वेश्चन में हमें रुपया दिया रहता था कि तीन सौ चालीस रुपया है टोटल, तो सत्रह एक्स बराबर तीन सौ चालीस, एक्स बराबर ट्वेंटी। अब हमें कॉइन की संख्या पूछ रहा है तो डायरेक्ट हमारा कॉइन की संख्या है five x, eight x, four x, तो बाकी पुट कर दीजिए इसमें, आपका मान आ जाएगा, ठीक है। नोट कीजिए एक बार। चलिए कुछ इस तरीके का क्वेश्चन देख लेते हैं, थोड़ा अलग टाइप का है। तीन सौ अठहत्तर सिक्के एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे के सिक्के के रूप में है, इनका मान है तेरह ग्यारह सात, इनका Ratio दे रखा है, ठीक है। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या क्या होगी, एसएससी सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कितना रुपए के, एक रुपये के सिक्के हैं, पचास पैसे के सिक्के और पच्चीस पैसे के सिक्के। जैसे जैसे क्वेश्चन बोलेगा वैसे वैसे हमें आगे बढ़ते चलना है, ठीक है। और किस Ratio में है, तेरह Ratio ग्यारह Ratio सात के अनुपात में है, ठीक है। और कितना सिक्का, तीन सौ अठहत्तर। तो यहाँ से निकाल लीजिए, क्या निकालेंगे, सिक्कों की संख्या। यहाँ से हमारा आ जाएगा सिक्कों की संख्या आ जाएगा, ठीक है। तेरह Ratio में है एक रुपया का, तो कितना हो गया तेरह एक्स प्लस ग्यारह सिक्के हैं पचास पचास पैसे के, यानी कि ग्यारह रुपये पचास पचास पैसे के, तो कितने हो जाएगा बाईस एक्स प्लस सात सिक्के हैं पच्चीस पच्चीस पैसे के, तो यहाँ पे होगा सच्चों के अट्ठाईस एक्स, टोटल सिक्का है थ्री सेवेंटी एट, ठीक है। सात रुपये हैं और पच्चीस पच्चीस के कितने सिक्के चाहिए हमें, अट्ठाईस सिक्के चाहिए, तब सात रुपये होगा ना। पचास पैसे कितने सिक्के चाहिए ग्यारह रुपये होने के लिए, बाईस सिक्के चाहिए, ठीक है। आप जोड़ दीजिए तीनों को, बाईस अट्ठाईस और दो तीस बीस पचास, दस साठ तीन तिरसठ एक्स, तिरसठ एक्स एक्स बराबर तीन सौ अठहत्तर, एक्स बराबर तीन सौ अठहत्तर बटे तिरसठ, ठीक है। काट दीजिए, छत्तीस अठारह छः छः छत्तीस एक सैंतीस, एक्स बराबर हमारा कितना आ गया छः आ गया, ठीक है। छः आ गया। तो हमसे क्या पूछ रहा है, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ये इसको नहीं लेंगे, ये Ratio दे रखा है पचास पैसे के ग्यारह का, हमारा पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितना है बाईस, ठीक है। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या हमारा है बाईस एक्स, यानी कि बाईस गुने छः, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह एक तेरह। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या हमारा कितना आ गया दोस्तों एक सौ बत्तीस। ऑप्शन में देख लीजिए एक सौ बत्तीस ए, ठीक है। कितना आसानी से बन रहा है कि एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्को दिया हुआ, किस अनुपात में, तेरह ग्यारह और सात के अनुपात में, ठीक है। एक रुपये के तेरह सिक्के तेरह और ग्यारह रुपया के ग्यारह रुपया बनाना है, आपके पास पचास पैसे के सिक्के हैं, तो कितने सिक्के चाहिए, बाईस सिक्के चाहिए। तो यहाँ से हमारा सिक्कों की संख्या निकल गया ये, ठीक है, ये हमारा सिक्कों का संख्या है। तो हमें पूछ रहा है पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या हमारा कितना है बाईस एक्स। एक रुपये का पूछता तो तेरह एक्स, अगर पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या पूछता तो अट्ठाईस एक्स कर देते हैं, अट्ठाईस इंटू छः, तेरह इंटू छः कर देते तो एक रुपये का निकल जाता है, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। एक बार नोट कीजिए इसको।
चलिए इसको भी ट्राई कर लेते हैं। 420 सिक्कों में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्का दिए हुआ है, ठीक है। 420 सिक्के आपके पास है, किस संख्या में है? एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में है। इसी क्रम में उनका मान दिया हुआ है, ठीक है। तो पहले लिख लीजिए, एक रुपया पचास पैसा पच्चीस पैसे के सिक्के, ठीक है। किस Ratio में दिया हुआ है? दो Ratio तीन Ratio पाँच के Ratio में, ठीक है। तो पहले सिक्कों का संख्या निकाल लीजिए, पहले निकाल लीजिए सिक्कों की संख्या, ठीक है। कैसे निकालेंगे? एक रुपये के दो सिक्के, टू एक्स प्लस तीन सिक्के आपके पास, तीन रुपये आपको चाहिए पचास पचास पैसे के, ठीक है। तो आपको सिक्स एक्स हो जाएगा। यहाँ पे वन बाई फोर करेंगे मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे हो जाएगा बीस एक्स। पाँच रुपये आपको बनाने हैं तो पच्चीस पैसे कितने सिक्के चाहिए? बीस सिक्के चाहिए। टोटल क्या दे रखा है? टोटल चार सौ बीस सिक्के। अब हमारे पास सिक्के हैं टू एक्स, सिक्स एक्स और बीस एक्स, ठीक है। एक्स में है, हमको पता नहीं है। तो छः दो आठ और बीस आठ अट्ठाईस एक्स बराबर चार सौ बीस, ठीक है। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा? चार सौ बीस अपॉन अट्ठाईस। इसको काट दीजिए, चार सत्ते अट्ठाईस, छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस जीरो, चार सत्ते अट्ठाईस, पंद्रह चौके साठ। एक्स बराबर कितना आ जाएगा? पंद्रह। अब हमें किसका मान पूछ रहा है? एक रुपये वाले सिक्कों का। तो एक रुपये वाले सिक्कों का मान कितना है? टू एक्स है, है ना। तो यहाँ लिख लीजिए एक रुपीज सिक्कों का मान टू एक्स, तो टू इंटू पंद्रह बराबर तीस, ठीक है। तो एक रुपये वाले सिक्कों का मान कितना है? तीस। मार लीजिए ऑप्शन सी, ठीक है। एक रुपये वाले सिक्कों का मान पूछ दिया तो तीस, पूछ देगा अगर कि पचास पैसे वाले सिक्कों के मान कितना है, क्वेश्चन में है नहीं लेकिन मैं बता रहा हूँ। पचास पैसे वाले सिक्कों का मान पूछ दिया तो सिक्स एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्स इंटू पंद्रह कर लीजिएगा, पंद्रह छक्का नब्बे, ठीक है। और मान लीजिए पूछ दिया पच्चीस पैसे के सिक्कों का मान, तो पच्चीस पैसे के सिक्कों का मान कितना है?
ट्वेंटी एक्स, यहाँ कर लीजिएगा ट्वेंटी एक्स, तो ट्वेंटी इंटू पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीन सौ, ठीक है। इस तरीके से हम किसी का भी मान पूछेगा तो हम इस तरीके से निकाल लेंगे। कोई दिक्कत यहाँ तक? नोट कीजिएगा इसको एक बार। चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा, ठीक है। इसी में एक्चुअली इनकम एक्सपेंडिचर भी मुझे पढ़ाना था, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, चालीस मिनट प्लस का, तो उसका एक अलग से एक वीडियो आएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में केवल आपको कॉइन्स बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो इसका आएगा कॉइन एंड एक्सपेंडिचर का। आय और व्यय खर्चा करते हैं उसमें टेन परसेंट इंक्रीमेंट हो जाता है, उस टाइप का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो आप कंटिन्यू, इसके पहले दो वीडियो आ चुका है Ratio का, वो भी आप देख लीजिएगा, या तीसरा वीडियो है, एक वीडियो और आएगा। वैसे आज ही ख़त्म होना था दोनों, कॉइन और इनकम और एक्सपेंडिचर, लेकिन काफ़ी वीडियो लंबा हो गया इसलिए उसको अभी रहने दिया गया है, ठीक है। तो आपको कल मिलेगा इनकम एक्सपेंडिचर का। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.